अमेरिका के एक न्यूज़ चैनल CBS ने अपने एक प्रोग्राम 60 मिनट में ऐसे मामले का जिक्र कर दिया है जिससे दुनिया भर के देश हैरान हैं। मामला है हवाना सिंड्रोम का। हवाना सिंड्रोम एक खतरनाक बीमारी है जो स्वतः ना होकर किसी केमिकल हथियार द्वारा फैलाई जाती है। इस बीमारी के शिकार कई देशों के अधिकारी हो चुके हैं। CBS channel की रिपोर्ट में इसे फैलाने का आरोप रूस पर लगाया गया है। आज हम अपने वीडियो के जरिए न सिर्फ हवाना सिंड्रोम के बारे में बताएंगे, बल्कि ये भी बताएंगे कि इस बीमारी के कितने खतरनाक लक्षण हैं और आने वाले समय में ये कितना खतरनाक हो सकता है। बस आप ध्यान से इस वीडियो को देखते रहें। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि जिस तरह कोविड-19 का नाम इसलिए दिया गया क्योंकि उसके शुरुआती लक्षण 2019 में ही दिखाई पड़े थे, ठीक उसी तरह हवाना सिंड्रोम के लक्षण क्यूबा की राजधानी हवाना में सबसे पहले देखे गए थे, इसलिए इसे हवाना सिंड्रोम कहते हैं। इस बीमारी के शिकार सबसे पहले अमेरिकी अधिकारी हुए थे। इसकी शुरुआत कब और कैसे हुई, ये बताने से पहले आइए इसके लक्षणों पर बात कर लेते हैं। हवाना सिंड्रोम के कुछ लक्षण में चक्कर आना, माइग्रेन जैसी समस्या, मेमोरी लॉस और कम दिखाई देना। हवाना सिंड्रोम की पहली बार 2016 में रिपोर्ट की गई थी, जब क्यूबा की राजधानी में अमेरिकी राजनयिकों ने बीमार पड़ने और रात में चुभने वाली आवाजें सुनने की सूचना दी थी, जिससे किसी विदेश संस्था द्वारा हमला किए जाने की अटकलें लगाई गई थी। बाद में चीन और यूरोप में दूतावास के कर्मचारियों द्वारा नाक से खून आना, सिर दर्द और दृष्टि संबंधी समस्याओं सहित अन्य लक्षणों की सूचना दी गई। जानकारी के मुताबिक क्यूबा में अमेरिकी दूतावास को खुले हुए एक साल ही बीता था कि अचानक वहां तैनात अमेरिकी अधिकारियों को रहस्यमयी स्वास्थ्य समस्या होने लगी। मिशन में तैनात अधिकारियों और उनके परिजनों को अचानक कमजोरी महसूस होने लगी। साल 2021 में जब अमेरिका की उपराष्ट्रपति kamala harris वियतनाम के दौरे पर जाने वाली थी, इसके ठीक पहले हनोई में तैनात अमेरिकी दूतावास के अधिकारियों को भी ऐसी ही स्थिति का सामना करना पड़ा था। अब एक जांच में सामने आया है कि अमेरिकी अधिकारियों की इस हालत के पीछे रूस का हाथ था। 1 अप्रैल को जारी एक संयुक्त मीडिया जांच के अनुसार हाल के इन वर्षों में अमेरिकी राजनयिकों द्वारा अनुभव किए गए रहस्यमय तथाकथित हवाना सिंड्रोम के लक्षणों को रूसी खुफिया इकाई से जोड़ा गया है। The insider, der Spiegel और CBS के 60 मिनट की संयुक्त रिपोर्ट में आशंका व्यक्त की गई है कि अमेरिकी राजनयिकों को रूसी ध्वनिक हथियारों से निशाना बनाया गया है।
रिपोर्ट में कहा गया है कि साल भर की जांच में ऐसे सबूत मिले हैं जो बताते हैं कि अस्पष्टीकृत असामान्य स्वास्थ्य घटनाएं, जिन्हें हवाना सिंड्रोम के रूप में भी जाना जाता है, उनकी उत्पत्ति रूसी GRU unit 29155 के सदस्यों द्वारा इस्तेमाल किए गए निर्देशित ऊर्जा हथियारों के उपयोग में हो सकती है। बता दें, रूस की 29,155 इकाई विदेशी परिचालनों के लिए जिम्मेदार है और इसे कई अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं के लिए दोषी ठहराया गया है, जिसमें 2018 में ब्रिटेन में दल बदलू सर्गेई स्क्रिपल को जहर देने का प्रयास भी शामिल है। हालांकि मॉस्को ने सोमवार को आरोपों को निराधार बताते हुए खारिज कर दिया। वहीं क्रेमलिन के प्रवक्ता दिमित्री पेस्कोव ने एक समाचार सम्मेलन में कहा, इस विषय पर पहले से ही कई वर्षों से प्रेस में चर्चा हो रही है, लेकिन किसी ने कभी कोई ठोस सबूत प्रकाशित नहीं किया है, इसलिए ये सब एक निराधार और निराधार आरोप से ज्यादा कुछ नहीं है। वहीं अमेरिकी न्यूज चैनल CBS के प्रोग्राम में 60 मिनट की नई जांच रिपोर्ट में अमेरिकी अधिकारियों और उनके परिवार के सदस्यों पर हुए हमलों के लिए रूसी लिंक का खुलासा किया गया है। रिपोर्ट्स के अनुसार हैरिस के हनोई पहुंचने के पहले अलग अलग घटनाओं में 11 लोगों को निशाना बनाया गया, जिन्हें असामान्य स्वास्थ्य स्थिति का सामना करना पड़ा था। जो लोग इससे प्रभावित हुए थे उन्हें हनोई में अमेरिकी दूतावास के अधिकारी और उपराष्ट्रपति की यात्रा की तैयारी कर रहे रक्षा विभाग की अग्रिम टीम के सदस्य थे। हालांकि हवाना सिंड्रोम के सटीक कारणों की अभी तक कोई पुष्टि नहीं की गई है, लेकिन 60 मिनट्स ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि उसके पास ऐसे साक्ष्य हैं जो ये बताते हैं कि विदेशों में अमेरिकी अधिकारियों पर हुए स्वास्थ्य हमलों के पीछे रूसी सेना की खतरनाक GRU unit शामिल है। वहीं एक्सपर्ट्स के अनुसार लक्षित ध्वनि या माइक्रोवेव हमलों के बाद अधिकारियों में इस सिंड्रोम के लक्षण देखे गए। हनोई के केस का हवाला देते हुए कहा गया कि ऐसा माना जाता है कि हवाना सिंड्रोम हमले के लिए वियतनामी लोगों को कोई तकनीक दी गई है। स्टडी में पाया गया है कि कोई था जिसने वियतनामी लोगों को इस टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के बारे में बताया था। इसके रूसी होने की सबसे अधिक संभावना है। दी इनसाइडर के अनुसार kamala harris की हनोई यात्रा में 5 महीने पहले रूस की सुरक्षा परिषद को एक ईमेल भेजा गया था। इस ईमेल के अनुसार रूसी खुफिया विभाग ने वियतनामी सुरक्षा सेवाओं के लिए एक विशेष तकनीक साझा करने की अनुमति हासिल की थी। इसमें LRAD ध्वनि छोड़ने वाले और इंसानी शरीर को स्कैन करने के लिए शॉर्ट वेव उपकरण शामिल थे। भारत में साल 2021 में हवाना सिंड्रोम का एक मामला सामने आया था, जब एक अमेरिकी खुफिया अधिकारी CIA निदेशक विलियम बर्न्स के साथ नई दिल्ली की यात्रा कर रहा था। 2021 की जुलाई में बेंगलुरु के एक निवासी ने हवाना सिंड्रोम की जांच और माइक्रोवेव ट्रांसमिशन की रोकथाम के लिए कर्नाटक उच्च न्यायालय में याचिका दायर की थी।
हाईकोर्ट ने केंद्र को इस सिंड्रोम पर गौर करने का निर्देश दिया था, जिसके बाद केंद्र सरकार ने सिंड्रोम की मौजूदगी की संभावना की जांच के लिए सहमति जताई थी। ऐसे ही देश दुनिया के तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे समय डिजिटल। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।